हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel study group one hundred में। तो दोस्तों हमारा आज का टॉपिक है कि अगर माइनस संख्याओं के ऊपर रूट लगा हो, यानी कि वर्गमूल का साइन लगा हो, जैसे यहाँ माइनस पाँच के ऊपर देखिए रूट लगा है, सेम इसी प्रकार यहाँ माइनस सात के ऊपर रूट लगा है, तो इन संख्याओं को गुना कैसे करते हैं, यानी कि इन दोनों संख्याओं को हम लोग मल्टीप्लाई कैसे करेंगे। अगर आप इस क्वेश्चन को पहली बार देख रहे हैं तो हो सकता है यह क्वेश्चन आपको आसान लग रहा होगा, बट ऐसा नहीं है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना थोड़ा टफ है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखते हैं इसे सॉल्व कैसे किया जाता है। तो इसे सॉल्व करने से पहले हम लोग इसके पॉजिटिव संख्याओं को गुना करना सीखेंगे। देखिए अगर यहाँ माइनस पाँच ना होके सिर्फ पाँच होता, यानी कि अंडर रूट पाँच होता, और यहाँ माइनस सात ना होके सिर्फ सात होता, यानी कि पॉजिटिव संख्याओं का वर्गमूल, तो इन दोनों संख्याओं को कैसे गुना करेंगे? हम डायरेक्ट क्या करेंगे, इन दोनों को आपस में गुना कर देंगे। तो पाँच सत्ता पैंतीस होता है, यानी कि थर्टी फाइव, और इसके टोटल के ऊपर हम लोग वर्गमूल लगा देंगे, यानी कि रूट लगा देंगे, तो ये इन दोनों का गुणनफल हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। बट नेगेटिव संख्याओं में ऐसा नहीं होता है। देखिए अगर हम इससे गुना करना चाहें तो इसमें क्या कर सकते हैं, हम माइनस पाँच और माइनस सात को गुना कर देंगे। तो देखिए माइनस पाँच और माइनस सात को गुना करते हैं तो हमें नेगेटिव नेगेटिव कट के पॉजिटिव मिलता है, नहीं पैंतीस मिल रहा है। और अगर पैंतीस के ऊपर देखिए पैंतीस मिल रहा है, और इस टोटल के ऊपर अगर हम वर्गमूल का साइन लगाते हैं तो इसका आंसर ये रूट पैंतीस होना चाहिए था, बट ऐसा नहीं है, यह गलत हो जाएगा। इन दोनों का आंसर कुछ और होने वाला है। तो वीडियो को ध्यान से समझिए। तो सबसे पहले यहाँ एक स्पेशल नंबर्स की सहायता लेना पड़ेगा। वो नंबर्स क्या होते हैं, देखिए वो नंबर्स होते हैं आयोटा, जिसे हम लोग डिनोट करते हैं आई से, स्मॉल आई से, और इस आई का जो वैल्यू होता है वो होता है रूट अंडर माइनस वन। यानी कि अगर इस तरह की कंडीशन हो कहीं रूट अंडर माइनस वन, तो इसे हम लोग चेंज करके आई के रूप में लिख सकते हैं। और ये संख्या जो है वो कहलाती है इमेजिनरी नंबर, काल्पनिक संख्याएं। चूँकि इस संख्या को हमें दसवीं कक्षा के बाद पढ़ना होता है, लेकिन अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं तो इसे अभी सीख लीजिए, ध्यान से वीडियो को देख लीजिए। तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ इस रूट अंडर माइनस पाँच को क्या करने वाले हैं, देखिए हम सिर्फ इस पाँच को अलग कर देंगे, और चूंकि यहाँ माइनस है इसका मतलब है कि इसके साथ माइनस एक भी गुना में है, तो देखिए माइनस एक्स को एक को हम अलग कर लिए। अब इस टोटल को गुना करने वाले हैं किससे, इस संख्या से, तो यहाँ भी इस संख्या को हम तोड़ने वाले हैं, सात को अलग कर देंगे और इसके साथ माइनस का साइन लगा हुआ है तो यहाँ भी हम लोग माइनस एक को अलग कर देंगे। अब हम अगले स्टेप में क्या करने वाले हैं, देखिए हम यहाँ से क्या करेंगे, सिर्फ इस रूट फाइव को अलग करेंगे ठीक है, इसके साथ गुणा में है अंडर रूट माइनस वन, चूँकि इसे हम लोग अलग कर रहे हैं। अब इस टोटल को हम लोग गुणा करने वाले हैं, देखिए इस रूट सेवन को भी अलग करेंगे और यहाँ गुना में क्या है, same root under minus one. अब यहाँ भी हम लोग क्या करने वाले हैं, देखिए रूट फाइव और इस रूट अंडर माइनस वन को हम लोग चेंज करके आई लिख देंगे, क्योंकि आई का जो वैल्यू होता है सेम होता है रूट अंडर माइनस वन, तो हम यहाँ इसके बदले आई लिख देंगे, तो हम लोग रूट फाइव आई लिख देंगे डायरेक्ट, चूँकि आई इसके साथ गुना में है। अब फिर से यहाँ गुना का साइन है तो गुना का साइन ले देना है, और यहाँ भी इस संख्या को चेंज करके हम लोग अंडर रूट सेवन और बाहर में आई लिख देंगे, यानी कि दोनों में आई लग चुका है। अब इसे आसानी से गुना कर लेंगे। कैसे, देखिए दोनों संख्या में नेगेटिव हट चुका है, अब दोनों में पॉजिटिव है, यहाँ भी पॉजिटिव यहाँ भी पॉजिटिव। तो पॉजिटिव संख्या को गुना कैसे करते हैं हम देख चुके हैं यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, पाँच गुना सात कर देंगे, ये हो जाएगा पैंतीस, और टोटल के ऊपर हम लोग रूट लगा देंगे। चूँकि अब आई जो है दोनों में वो रूट के बाहर की संख्या है, तो अब दोनों आई को गुना कर देंगे, इस आई से इस आई को, तो आई गुना आई मतलब आई स्क्वायर हो जाएगा। तो चलिए आई स्क्वायर से लिख देते हैं, चूँकि यहाँ रूट के बाहर की संख्या है। लेकिन यहाँ एक इम्पोर्टेंट फैक्ट ये है कि यहाँ जो आई स्क्वायर है इसका जो मान होता है यानी कि वैल्यू होता है आई स्क्वायर का, वो होता है माइनस वन, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, इस आई स्क्वायर के बदले हम लोग माइनस वन को यहाँ लिख देने वाले हैं। तो चलिए क्या करेंगे, अंडर रूट थर्टी फाइव, अब इसके साथ गुना में क्या है आई स्क्वायर, आई का आई स्क्वायर का जो वैल्यू है माइनस वन है, तो गुना कर देंगे माइनस वन से, ठीक है। अब यहाँ क्या होने वाला है, सिर्फ इसके साथ नेगेटिव संख्या यानी कि नेगेटिव साइन लग जाएगा, तो यहाँ डायरेक्ट कर देंगे minus under root thirty five, ये इस इन दोनों का गुणनफल हो जाएगा, यानी कि मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट हो जाएगा। तो ये इन दोनों का फाइनल रिजल्ट होने वाला है। चूँकि अगर हम नॉर्मली गुना करते हैं तो माइनस माइनस कैंसिल होके सिर्फ पॉजिटिव बचता है, जो अंडर रूट थर्टी फाइव यानी कि पैंतीस का वर्गमूल आता है, बट ऐसा नहीं है, इसके साथ माइनस का साइन भी लग रहा है। क्यों लग रहा है? क्योंकि हम लोग एक अलग मेथड से बना रहे हैं और यही मेथड ही सही है। आप जब भी इन नेगेटिव संख्याओं के वर्गमूलों का गुणा करें तो इसी मेथड को यूज करें। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.